दोस्तों, नेहा जी मुस्कुरा रही हैं और मैं अपनी उंगली से इशारा करके आप लोग को बता रहा हूं कि हम लोग कहीं घूमने जा रहे हैं, लेकिन कहाँ ये नहीं पता, पर मुझे पता है कि कहाँ घूमने जा रहे हैं, मगर मैं आप लोग को बताऊंगा थोड़ी देर बाद में। तो आज हम सभी सांप सपरिवार घूमने जा रहे हैं।
जी तो घूमने जाने से पहले ये सुबह सुबह अपने घर के बाहर खड़ा इंतजार कर रहा था उस गाड़ी का जिस गाड़ी में ये लोग घूमने जाने वाले हैं।
हाँ, और उस गाड़ी के आते ही हमारी गाड़ी भी अंदर से तैयार होकर बाहर आकर खड़ी हो गई। और ये रही हमारी प्यारी बहन प्रियंका जो कुर्सी में बैठी हुई है, और हमारी प्यारी मम्मी कल्पना जो हमारे और आपके प्यारे छोटे भीम को अपनी गोदी में ली हुई है। और छोटे भीम ने अपने माथे पर लगे काले टीके को तिलक के जैसे फैला लिया है।
काला टीका के ऊपर से लेकर नीचे तक दबा दे।
वो वो है कर ले थे इसे तो काजर नहीं लगाऊंगा फिर।
आप लोग समझे ना, मम्मी ने बोला कि यही छोटा भीम छोटे से काले टीके को विशाल टीका बना लेता है। खैर, बाहर जाने से पहले हमने एक बैग में कुछ सामान भी रखा था, उसमें कुछ कपड़े थे, कुछ बोतलें थी। तो कपड़ों में आप लोग देख रहे होंगे कि एक लाल लाल वस्तु रखी हुई है, वो वस्तु मेरी चड्डी है। कंपनी का नाम है लक्स।
ये घूमने चड्डी लेकर जा रहा है, इसका मतलब है कि जिस जगह पर घूमने जा रहा है वहां पर पानी भी होगा।
जी जी, तो जिस गाड़ी में बैठकर हम लोग जिस तरफ के लिए निकले हैं ना, उस जगह को कहते हैं भीमकुंड, जहां मैं कुछ महीनों पहले आया था, लेकिन अपने दोस्त के साथ। तो बीवी ने देख लिया था, और जब देखा था तो पिछले कुछ महीनों से मुझे टॉर्चर कर रही थी और बोल रही थी कि नहीं हमको भी ले चलो। तो मैंने कहा ठीक है चलो तुमको भीमकुंड में डुबा देते हैं, मतलब मतलब दिखा देते हैं।
आओ तो ये लोग भीमकुंड पहुंच गए हैं और भीमकुंड में पहुंचते ही इन लोगों ने अपना कुंड भरना शुरू कर दिया।
भैया प्यास लगी थी तो पानी ना पिए हमारा झुंड, मतलब परिवार।
भीम कुंड आ गए हैं अपने पूरे कुंड के साथ। नहीं, भूम भीम कुंड आ गए अपने पूरे झुंड के साथ।
तो जब ये लोग यहाँ पर पहुंचे तो वहां पर किनारे एक ट्रैक्टर भी खड़ा था, जिसकी ट्राली के ऊपर एक छोटा सा घर भी बना हुआ था। कितना प्यारा है।
और इस प्यारे ट्रैक्टर के पीछे आप लोग देख रहे हो कि एक प्यारा प्यारा लड़का आ रहा है जिसके हाथ में उसका पैंट है और वो थोड़ा गीला गीला लग रहा है, मतलब वो भीमकुंड में नहा के आ रहा होगा। और भीमकुंड के बाहर एक छोटा सा बाजार है, लेकिन बाजार कितना भी छोटा क्यों ना हो, मेरे परिवार के लोगों ने जब इसको देखा तो उनकी आंखें बड़ी हो गई। लेकिन मैंने उनसे कहा कि भाई साहब थोड़ा रुक जाओ, भीमकुंड में अंदर दर्शन करके नहा वहा के बाहर निकलेंगे, तब आप लोग दुकानों से जो जो निकालना हो निकाल लेना।
अबे नहीं हम आना देखा सीधे देख सीधे।
और यही बात इसकी बहन प्रियंका ने भी कही थी।
जी, तो मैं सभी लोगों के आगे चल रहा था, लेकिन आगे आगे चलते चलते थोड़ी देर बाद हम लोगों ने वो आइटम जो जरूरी था लेकिन बैग के बाहर था, बैग के अंदर रखना वाजिब समझा, क्योंकि वहां पर बहुत सारे ऐसे बंदर थे जो पेड़ों के ऊपर चढ़े थे और ये सोच रहे थे कोई एक शिकार मिल जाए जिसका प्रसाद हम भगवान से पहले खुद चढ़ा लें।
ओए लेकिन अगर बंदरों ने तेरा बैग ही छुड़ा लिया तब क्या करेगा?
अरे तब का तब देखेंगे ना। लेकिन अभी हम लोगों ने मंदिर के बाहर अपने चप्पल जूते उतारे और मंदिर के अंदर गए। लेकिन मंदिर के अंदर जाते ही कुछ कदम चलने के बाद मम्मी का धैर्य खो गया और उन्होंने बोला भीम कुंड।
देख।
अब मम्मी ने मुझसे पूछा था कि कहाँ है कुंड, तो मैंने मम्मी से कहा कि बस मेरे पीछे आते चलिए, आज आपकी कुंडली में कुंड देखना लिखा ही है।
आबा ना तुम नीचे, मैं पकड़ लिया हूँ ना, तुम पीछे चली जाओ।
तो क्या हुआ था कि मम्मी पहले तो देखने की इच्छा ज़ाहिर कर रही थी, लेकिन फिर बाद में बोली कि तुम लोग दिखाओ, मैं ऊपर ही रुक जाती हूँ छोटे भीम को लेकर। तो मैंने कहा नहीं नहीं, मैं पहले देख चुका हूँ भीमकुंड, तो छोटे भीम को मैं ले लूँगा अपनी गोदी में, लेकिन आप लोग भीमकुंड देख के आओगे नीचे।
ए बुड़ू बोले तो माँ ए मतलब तेरी माँ ऊपर क्यों बैठे नहीं है? नीचे क्यों नहीं जा रही रे?
भैया ऐसा है कि हमारी मम्मी नीचे जाके फटाक से भीमकुंड के दर्शन करके वापस ऊपर आ गई हैं, क्योंकि उनका मन भीमकुंड देखने से ज्यादा छोटे भीम को देखने में लगता है।
अरे तो पिताजी तुमको क्या परेशानी है? हमारी दादी और हम देखेंगे जो देखना है। तुम निकलो इधर से फटाक से नीचे जाओ।
तो मम्मी दर्शन करके ऊपर आके बैठ गई हैं, उनको साथ मज़ा नहीं आ रहा है। क्या है कि पानी पहले से कम हो गया थोड़ा सा।
क्या है कि जब मैं पिछली बार आया था ना तो कुछ इस तरीके से भीमकुंड के अंदर घुस के नहाया था, क्या मस्त मस्त सीन लिए थे मैंने मोबाइल में। लेकिन अब पानी इतना कम हो गया है कि अगर अब किसी को भीमकुंड में नहाना है ना तो उसमें पहले डूबना पड़ेगा।
अरे तो जिन लोगों ने पिछला vlog देखा होगा हुँ? वो जानते होंगे कि पहले लोग किस तरीके से नहा रहे थे इसमें।
और अब किस तरीके से नहा रहे हैं, भीमकुंड से भीम कुआँ बन चुका है। इसलिए मैंने अपनी प्रिय पत्नी से कहा,
ज़्यादा पीछे ना जाना, फिसलना नहीं।
भैया तो मेरे पूरे झुंड ने भीमकुंड के दर्शन किए, फिर कुछ फोटो खिंचवाई और सीढ़ियां चढ़कर वापस ऊपर पहुंच गए।
माँ कसम, लेकिन अब मुझे याद आ रहा है कि तू बैग में चड्डी लेकर आया था ना।
हाँ लेकर आया था, अब वैसे ही वापस लेकर चला जाऊंगा, क्योंकि पानी वहां तक है ही नहीं जहां पर बैठकर मैं नहा सकता था।
मम्मी कहाँ चली गई?
अरे बेटा कहीं ऐसा तो नहीं है कि मम्मी ने ड्राइवर से कहा हो कि ड्राइवर चलो घर चलो, ये लोग आते रहेंगे।
नहीं भैया ऐसा नहीं था, मम्मी सीढ़ियों से चढ़कर थोड़ा ऊपर चली गई थी। क्या है, छोटा भीम रोने लगा होगा तो उन्होंने सोचा होगा इसको टहला देते हैं, लेकिन वो टहलने के लिए नहीं रो रहा था, उसको भूख लगी होगी। तो हमने बैग से निकाली वो बोतल जिसके अंदर था गाय का दूध, क्योंकि अब हम उसको कभी कभी थोड़ा थोड़ा गाय का दूध पिला देते हैं। तो हमने कहा लो बेटा बोतल से गाय का दूध पी लो और बैल बन जाओ। <laughs>
अब भीमकुंड तो देख लिया, अब क्या इरादा है, घर लौटना है या फिर यहीं पर लेटना है?
नहीं नहीं वापस लौटना था, लेकिन अब जब मैं दूसरी बार भीमकुंड आया था तो मैंने सोचा ऊपर मंदिर में क्या है ये देख के इस बार वापस जाऊंगा। तो मैंने अपनी मम्मी से कहा कि मम्मी आप नीचे सीढ़ियों के पास बैठो, आराम करो, मैं ऊपर होके आता हूँ। यही बात मैंने नेहा लोगों से कही थी, प्रियंका लोगों से कही थी, लेकिन ये लोग कोई बात बोलने से कहाँ मानते हैं। जब आधी सीढ़ियां चढ़े और सांस फूलने लगी और सीढ़ियों ने कहा अभी तो हम फुल बाकी हैं, तब इन लोगों ने हमसे कहा ठीक है आप होके आ जाओ, हम यहीं होके हैं।
ये देवा तो ये मंदिर है ऊपर, कैसा लगा ऊपर से?
बढ़िया लगा, एक नंबर लगा। सांस जरूर फूल रही थी लेकिन फुल व्यू भी दिख रहा था ऊपर से। हम्म।
बरकरदार फुल व्यू देखने के बाद ये अपनी पूरी family के पास लौट आया सही।
हाँ, और पूरी family ने अपने पूरे पूरे फोनों से एक दूसरे की पूरी पूरी फोटो खींची। और लौटते समय वहां पर जो छोटा सा बाजार था वहां से प्रियंका ने छोटे भीम के लिए एक डमरू खरीदा, मैंने एक शंख खरीदा और नेहा ने क्या क्या खरीदा वो तो नेहा ही जानती है। खैर थोड़ी देर बाद फाइनली हम लोग यहाँ से लौट चले।
अब निकल रहे हैं यहाँ से वापस।
क्या कि पिछली बार जब मैं आया था तो पानी ज़्यादा था, इस बार जब आया हूँ तो पानी कम है। पिछली बार मज़ा ज़्यादा आया था, इस बार फैमिली मेम्बर ज़्यादा है। ठीक है, लेकिन अब लौटते हैं यहाँ से, फिर रास्ते में एक जगह खाएँगे खाना। कुछ लोगों को लगी है भूख तो बोल रही है कुछ लेके आ जाओ खाने को। तो जो दुकान है उनमें से एक दुकान में मिलता है कुरकुरे और चिप्स वगैरह, तो मैं सोच रहा हूँ ले लेता हूँ।
तो यही है वो जगह जहाँ पर हम लोग लौटते समय खाना खाने वाले थे। क्या है कि भीमकुंड जाते समय ही हमने इस hotel को बाहर से देख लिया था और मन में सोच लिया था कि लौटते समय इस hotel को अंदर से देखेंगे और खाना खाएँगे। तो यहाँ पर आते हमने ऑर्डर दे दिया, पर ऑर्डर आते आते लगभग एक घंटा हो गया और उस एक घंटे में हमने इस hotel का कोना कोना छान मारा।
लेकिन कोना कोना कब तक छानते, आखिर पेट के अंदर से गुड़गुड़ की आवाज़ आ रही थी, लेकिन खाना नहीं आ रहा था।
बस बस, इसीलिए हम लोगों ने फिर से इस hotel का कोना कोना छानना शुरू कर दिया और तभी हमको दिखाई दिया वो वो
जिसको लोग स्विमिंग पूल कहते हैं।
मम्मी तो कहने लगी थी कि काश इसमें नहाने का मौका मिल जाए, हम इसी को भीमकुंड बना देंगे।
रॉबर्ट, ये बताओ कि तुम्हारा खाना कब आएगा?
भैया जी बस बस, मैं भी यही सोच रहा था क्योंकि डेढ़ घंटे हो चुका था उस खाने का ऑर्डर दिए हुए जो अब आधा प्लेट में है और आधा पेट में है। तो प्लेट में बचे हुए खाने को आधे घंटे के अंदर अंदर हमने खत्म किया, hotel का जो बिल था वो बिल दिया और निकल पड़े यहाँ से अपने बिल की तरफ।
अच्छा है कि यहाँ से टाइम पर निकल लिया, नहीं तो घर देरी से पहुँचता, घर देरी से पहुँचता तो रात हो जाती, रात हो जाती तो लेट से सोता, लेट से सोता तो लेट तक सोता, जो कि अच्छी बात नहीं है।
ओहो, अभी कहीं नहीं जाना, एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो आप लोग को देनी है। तो क्या है कि कल एक स्पेशल vlog आने वाला है दोपहर में बारह बजे, जिसके लिए मैंने बहुत खर्चा किया, बहुत ज़्यादा खर्चा किया है, अपने हिसाब से तो बहुत ज़्यादा ही खर्चा है वो। तो कल दोपहर के बारह बजे आएगा वो स्पेशल vlog, अपना टाइम निकाल के रखना और बारह बजे एकदम तैयार होकर मोबाइल चालू कर लेना, पहुंच जाएगा बारह बजे, हम वादा करते हैं, गारंटी देते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। आज के vlog में कैसा आया मजा बताना कमेंट में।